Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
Cellphone market जो है India में वो ओलिगोपोली है, यानी केवल तीन सेलफोन ऑपरेटर्स हैं। Reliance Jio 48 करोड़ सेलफोन यूजर्स, ये मैं नहीं कह रहा, मैं ट्राई की सबसे लेटेस्ट रिपोर्ट आपको भेज रहा हूं, ये उसका डेटा, उसका एक्सट्रैक्ट अलग से भेज रहा हूं। Airtel उनतालीस crore cellphone users, Vodafone Idea 22 crore 37 lakh cellphone users, कुल 109 करोड़, कुल सेलफोन यूजर्स 119 करोड़। बाकी सरकारी कंपनियों के पास मुश्किल से बचते हैं 10 करोड़ के करीब। इनमें भी अगर मैं ये कहूं कि Jio और Airtel की ड्यूओपोली है, यानी दो कंपनी ही देश के लगभग सारी सेलफोन मार्केट को कंट्रोल करती हैं, उनकी संख्या सतासी करोड़। अब तथ्य क्या है? ट्राई ने 23 अप्रैल 2024 को यह रिपोर्ट जारी की है। इसमें 31 दिसंबर 2023 तक का लेटेस्ट डेटा अवेलेबल है। इस रिपोर्ट के मुताबिक सेलफोन कंपनीज का average revenue per customer per month, यानी हर महीने सेलफोन कंपनी औसतन अपने हर सेलफोन कस्टमर से, यानी आपसे जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं या आपकी खबर पढ़ेंगे, एक सौ बावन रुपया पचपन पैसे कमाते हैं हर महीने। हर महीने हर सेलफोन कस्टमर से औसतन एक सौ बावन रुपया पचपन पैसे सेलफोन कंपनियां कमाती हैं। 27 जून 2024 को, अफेक्टिव 3 जुलाई 2024, Reliance Jio ने अपने रेट 12% से 27% बढ़ा दिए, औसत 20%। इसकी जो सबसे अफोर्डेबल प्लान है 155 रुपए की, जो सबसे ज्यादा कस्टमर यूज करते हैं, मुझे बताया कि शायद उनकी संख्या 25 से 30 करोड़ देश में हो, वो 155 रुपए से एक सौ नवासी रुपए बढ़ा दी, 22% इंक्रीज। 28 जून यानी अगले दिन 2024 को, अफेक्टिव 3 जुलाई 2024, Airtel ने अपने सेलफोन यूजर चार्जेस 11% से 21% बढ़ा दिए, औसत 15%।
अफेक्टिव उससे अगले दिन 29 जून 2024 को 27 को Jio बढ़ाता है, 28 को Airtel बढ़ाता है, 29 को वोडाफोन बढ़ाता है। अफेक्टिव डेट सेम है। अफेक्टिव फोर्थ जुलाई, एक दिन आगे, Vodafone Idea ने अपने सेलफोन यूजर चार्जेस 10 परसेंट से 24 परसेंट बढ़ा दिए, एवरेज अगेन 16 परसेंट। तो दो चीजें स्टैंड आउट करती हैं कि तीनों कंपनियों ने सलाह करके बहत्तर घंटे में सेलफोन चार्जेस बढ़ाने की घोषणा की और दूसरा एक ही तिथि से यूजर चार्जेस बढ़ाए, तीन जुलाई और चार जुलाई, लगभग 24 घंटे के अंतराल में बढ़ा दिए। दो चीजें बिल्कुल साफ हो गई।